दोस्तों, अगर आपके पास में एक android tv है या फिर mi का Android box है या फिर कोई और Android box है और आप अपने android tv को mobile से remote की तरह कंट्रोल करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल आपका remote कहीं और पड़ा है घर में और लेकिन mobile तो आपके पास हमेशा रहता है, तो दोस्तों mobile को आप एज ए remote की तरह यूज़ कर सकते हैं और अपने android tv को कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों दो ऑप्शन अवेलेबल है, एक तो आपका google tv app है और एक Google home app है। google tv app के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो मैं बना चुका हूँ, वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाके आप देख सकते हैं कैसे आपको अपना google tv app है उसको सेटअप कर सकते हैं अपने mobile को remote की तरह यूज़ करने के लिए। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Google home app की, उसके थ्रू भी आप अपने mobile को एज ए remote की तरह यूज़ कर सकते हैं। और एक अच्छी बात यह है कि आपका iphone और Android mobile दोनों में ये काम करता है। तो आज मैं दोस्तों आपको iphone में ये सेटअप करके बता रहा हूँ, Android में आप सेम ही सेटअप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आगे डिटेल में आपको बता देता हूँ कैसे आप गूगल होम को अपने android tv के remote की तरह यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों आप अपने iphone में ऐप स्टोर में जाएंगे तो वहाँ पे Google home app आप सर्च कर सकते हैं, ये वाली एप्लीकेशन है तो इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। सेम Android mobile आप प्ले स्टोर से Google home app इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों ये एप्लीकेशन आपकी इंस्टॉल हो चुकी है, इसको ओपन कर लेते हैं यहाँ से। इसके बाद गेट स्टार्टेड का एक आइकन आ रहा है, इसको टैप करते हैं। दोस्तों इसके बाद आपको गूगल अकाउंट सेलेक्ट करना होगा, तो मोस्ट प्रोबेबली वही अकाउंट आप सेलेक्ट कर लीजिए जिससे आपका android tv साइन इन है या फिर लॉगिन है, तो वो सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद I agree कर देते हैं। इसके बाद लोकेशन कुछ अगर आ रही है तो अपने आप उठा लेता है जीपीएस से, वो सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद में Google Home would like to use Bluetooth, तो ब्लूटूथ ऑन कर लीजिए, यहाँ ऑन हो गया ब्लूटूथ आपका। इसके बाद नेक्स्ट कर दीजिए। इसके बाद में आपको Google Home would like to access your location, allow while using app कर दीजिए इसको, इसका कंटिन्यू कर दीजिए। लुकिंग फॉर डिवाइसेज, ये अपने आप ही डिवाइसेज जो अवेलेबल होगी लोकल एरिया नेटवर्क में वो आपको यहाँ सर्च कर लेगा। आपका क्रोमकास्ट होगा, android tv होगा, mi Android box होगा या कोई और Android box होगा, सेम ही वाईफाई नेटवर्क है, तो ये थोड़ी देर में सर्च कर लेगा। इसमें दोस्तों ऑटोमेटिकली ये मेरा सर्च नहीं कर रहा है android tv को, mi box को, तो इसको नॉट नाउ कर देता हूँ यहाँ भी मैं फ़िलहाल। इसके बाद में आपको क्या करना है, इसमें आप जाएंगे, आप देख सकते हैं डिवाइसेस का एक आइकन है नीचे डाउन साइड में, इसको टैप करते हैं तो आपका mi box यहाँ पे लोकल डिवाइसेस में इंटरनेट से सर्च कर लेगा अपने आप। तो mi box यहाँ पे शो हो रहा है, इसको टैप करते हैं यहाँ से। इसके बाद आप देख सकते हैं इसको यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप देख सकते हैं वॉल्यूम कम ज़्यादा यहाँ पे हो जाएगी अपने आप, यहाँ पे वो देख सकते हैं वहाँ पे आइकन आ गया, वॉल्यूम का कम ज़्यादा हो रही है यहाँ से, ये एक वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं। और इसके बाद में इसमें और भी ऑप्शन आप देख सकते हैं, कास्टिंग का एक ऑप्शन भी है, अब एक remote का ऑप्शन भी है इसमें, तो remote को यहाँ सेलेक्ट करते हैं। तो इसके बाद में आपके पास में टीवी पर एक कोड शो होगा, आप देख सकते हैं, वो कोड यहाँ आपको mobile के ऐप में Google home app में एंटर करना है। तो zero B seven eight nine eight ये वाला कोड यहाँ एंटर करते हैं। इसके बाद पेयर का एक ऑप्शन है, इसको पेयर कर लेते हैं यहाँ से। तो आप देख सकते हैं Apple iPhone is paired successfully ये लिखा गया आपका। इसके बाद आप रिमोट की तरह अपने mobile को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे पावर ऑन ऑफ का ऑप्शन भी है, यहाँ से आप लेफ़्ट राइट कर सकते हैं, देख सकते हैं एप्लीकेशन ये सेलेक्ट हो रही है मेरी टीवी पर, लेफ़्ट राइट मैं कर सकता हूँ। इसके बाद बीच में ओके का बटन है, इसे सेलेक्ट कर सकता हूँ। जैसे प्राइम वीडियो मुझे सेलेक्ट करनी है, इसके बाद ओके कर दिया यहाँ से, तो ये मेरा सेलेक्ट हो गया एप्लीकेशन। तो ये इस तरीके से रिमोट की तरह काम कर रहा है। होम बटन दबाऊंगा तो ये होम पे आ जाएगा वापस, ये होम आ गया। यहाँ से वॉल्यूम को कम कर सकता हूँ, यहाँ पे मैं ज़्यादा कर सकता हूँ वॉल्यूम को, आप देख सकते हैं ज़्यादा हो रही है। ये म्यूट का अनम्यूट का एक आइकन आ गया, म्यूट हो जाएगा यहाँ पे, आप देख सकते हैं म्यूट हो जाएगा और ये अनम्यूट हो गया। तो इस तरीके से काम कर रहा है। दोस्तों जैसे कहीं पर टाइप करना है तो आप कीबोर्ड की तरह भी इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे प्ले स्टोर में जाके हम यूज़ करके बताता हूँ मैं आपको, गूगल प्ले स्टोर में जाता हूँ। यहाँ पे जैसे कोई एप्लीकेशन मुझे सर्च करनी है तो मैं जैसे गया यहाँ पे, इसमें एक ऑप्शन आ रहा है Google Home would like to access the microphone, आप बोल के भी इसको कमांड दे सकते हैं, अलाउ कर दीजिए। तो यहाँ से आप कमांड भी दे सकते हैं, जैसे वॉइस असिस्टेंट है ये जा रहा है, यहाँ पे टाइप भी होता जा रहा है, जो आप देख सकते हैं। इसको डिलीट कर देता हूँ अभी मैं फ़िलहाल। दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे यहाँ टाइप करने का एक ऑप्शन आ रहा है सर्च में, तो यहाँ पे आप mobile में जो रिमोट है Google home app है उसमें भी टाइप कर सकते हैं इजीली। उसमें रिमोट में टाइप करना मुश्किल होता है, आपको बार बार लेफ्ट राइट जाना पड़ता है। जैसे आप रिमोट से टाइप करते हैं तो आपको ऐसे कई बार सेलेक्ट करना पड़ेगा, यहाँ पे ए एस एस, और इसमें mobile आप इजीली यहाँ से टाइप कर सकते हैं। जैसे ये कीबोर्ड का एक ऑप्शन आ गया, तो यहाँ पे आप इजीली जो भी टाइप करना है वो टाइप कर सकते हैं। जैसे एयरटेल एक्सट्रीम ऐप टाइप करना मुझे, एयरटेल एक्सट्रीम, तो ये देख सकते हैं आपका इस तरीके से ये मैं सीधा यहाँ से टाइप कर सकता हूँ। इसको अगर आपके स्क्रीन पर जो आपका ये कीबोर्ड है वापस से इसको हटाना है तो वापस कीबोर्ड का आइकन है, इसको आप टैप कर दीजिए, तो ये वापस से वो वाला आपका मेन होम स्क्रीन आ जाएगी। तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें जो आपका गूगल असिस्टेंट का ऑप्शन भी है तो उसकी तरह भी आप वॉइस कमांड दे सकते हैं, वो भी ऑप्शन है। और इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ से ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। जैसे ऑफ करूँगा तो टीवी मेरा ऑफ हो जाएगा, जैसे ऑफ किया तो ये मेरा google tv है या फिर android tv है या फिर mi Android box है, टर्न ऑफ हो जाएगा। तो ये आपका टर्न ऑफ हो गया। वापस ऑन शायद ये नहीं हो पाएगा क्योंकि आपका वाईफाई नेटवर्क में नहीं है। तो ऑन तो आपको इससे आपका एम आई बॉक्स या फिर android tv के रिमोट से ही करना पड़ेगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कैसे आप अपने mobile को android tv के रिमोट की तरह यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों इसके लिए मैंने आपको Google home app का यूज़ करके बताया। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो कृपया वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना है। और दोस्तों हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, यहाँ पे आपको ऐसे यूजफुल वीडियो फ्यूचर में देखने को मिलते रहेंगे। तो दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं और नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thank you.